Hello friends, welcome back to study with Tiwari channel. कैसे हो आप सब? तो आज हम इस वीडियो में एकल शब्द पढ़ेंगे, जिन्हें हम वाक्यांश के लिए एक शब्द भी बोल सकते हैं। तो मेरा ये छोटा सा प्रयास है आप लोगों के लिए, जिसमें हम एक एक वीडियो में जैसे ही हम जैसे ही टाइम मिलता है मैं आपके लिए, जैसे पांच हमने एकल शब्द पढ़ लिए, नेक्स्ट वीडियो में फिर पांच हमने एकल शब्द पढ़ लिए। इस प्रकार हमारे लिए एकल शब्द का बहुत बड़ा शब्दकोश हो सकता है धीरे धीरे करके, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको हम एक साथ ना पढ़ करके थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं तो हमें ये अच्छे से क्लियर हो सकती हैं। तो इसमें पहला है जो समय की दृष्टि से उचित हो, जो समय की दृष्टि से उचित हो उसे वन वर्ड में या एकल शब्द में क्या बोलते हैं बच्चों? समयोचित। तो समय प्लस उचित, आपने पढ़ा होगा समय प्लस उचित, तो इसमें मैंने गुण संधि कर दी। बच्चों आप भी इस चीज़ को ध्यान रखें, जहाँ पर आपको संधि कार्य करना उचित लग रहा है वहाँ पर आप शब्दों के बीच संधि कार्य ही करें, जिससे हमें संधि का भी पता चले, शब्द शुद्धि का भी पता चले, बहुत सी चीज़ें हमारी एक साथ क्लियर हो सकती हैं। तो जो समय की दृष्टि से उचित हो उसे क्या बोलते हैं बच्चों? समयोचित। दूसरा है इसमें गाइस, जो न्याय की दृष्टि से संगत हो, जो न्याय की दृष्टि से, तो उसे हम क्या बोलेंगे? न्याय संगत। तीसरा है इसमें जो मृत्यु की ओर उन्मुख हो, उन्मुख को मतलब हुआ इसमें, उन्मुख का मतलब क्या हुआ? अग्रसर, उसकी ओर झुका हुआ। जो मृत्यु की ओर उन्मुख हो तो उसे बोलेंगे गाइस मृत्युन्मुख, मृत्युन्मुख। तो मृत्यु प्लस उन्मुख, मृत्यु प्लस उन्मुख, तो इसमें कौन सी संधि हुई? मृत्यु प्लस उन्मुख, तो कौन सी संधि हुई इसमें? दीर्घ संधि। तो बच्चों ध्यान रखो इस वर्ड को, आप शब्द शुद्धि में भी ध्यान रखो। मृत्यु, मृत्यु शब्द में यदि हम एक एकल लिखते हैं मृत्यु वर्ड को तो उसमें छोटा ऊ आता है, लेकिन जब इसे उन्मुख के साथ मिलाकर लिखेंगे तो मृत्यु जो शब्द है ये में बड़ा ऊ आएगा, ना कि छोटा ऊ। ये शब्द शुद्धि की दृष्टि से विशेष ही महत्वपूर्ण वर्ड है।
मृत्युर उन्मुख। जो उर्वर ना हो, उसे अन उर्वर बोलेंगे, अनु नहीं आएगा। इसमें टाइपिंग मिस्टेक है गाइज़, तो आप प्लीज़ इसे करेक्शन कर लें। इसमें ये होगा अन उर्वर। क्या होगा अब? अन्न प्लस उर्वर, तो आगे उ उ क्या है? स्वर। तो अब आगे का जो वर्ड है वो कैसा है? अर्ध व्यंजन। जब उसमें स्वर मिल जाएगा तो वो कैसा हो जाएगा? पूरा। तो मिला के बनेगा अनु उर्वर, जो उर्वर ना हो अनुर्वर। अगला नेक्स्ट है इसमें, जिस पर किसी का अंकुश ना हो, अंकुश ना हो, जिस पर किसी का अंकुश ना हो। तो बच्चों आपने ज़्यादातर देखा होगा ना हो, लेकिन ना वर्ड में यदि आप बड़ा आ प्रयुक्त लेते हैं तो वो अशुद्ध माना जाता है। ने वर्ड होता है ने, ना कि ना। इसलिए आप भी आज से ही, मेरा कहने का मतलब है इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने शब्द शुद्धि में भी सुधार कर लें। इसको ना वर्ड ना लिखें, सिर्फ होता है ने। जिस पर किसी का अंकुश न हो तो उसे बोलते हैं बच्चों निरंकुश। उसे क्या बोलेंगे? निरंकुश, निर प्लस अंकुश। इसमें निरंकुश में निर उपसर्ग हो गया। अगला है इसमें, जो किसी के दर्शन के लिए बेचैन हो, जो किसी के दर्शन के लिए क्या हो? बेचैन हो, आतुर हो, मिलना चाहता हो, तो उसे क्या बोलेंगे गाइस? दर्शनातुर। तो इसमें भी मैंने संधि कार्य किया है कि नहीं किया? दर्शन प्लस आतुर, तो आ और आ मिलके बड़ा आ हो गया, तो कौन सी संधि होगी? दीर्घ संधि, दर्शनातुर, दर्शनातुर। तो इसका सही क्या होगा? वन वर्ड, दर्शनातुर, जो किसी के दर्शन के लिए बेचैन हो। तो गाइज ये थे छह वन वर्ड जो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने क्लियर किए हैं। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मेरा छोटा सा प्रयास कैसा लगा, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके कमेंट के मुताबिक अगली वीडियो बना सकूं। तो एक बार हम इन्हें क्विक रिवीजन करते हैं, जो समय की दृष्टि से उचित हो समयोचित, जो न्याय की दृष्टि से संगत हो न्याय संगत, जो मृत्यु की ओर उन्मुख हो मृत्युन्मुख, जो उर्वर ना हो अनुर्वर, अनुर्वर। जिस पर किसी का अंकुश ना हो, निरंकुश। जो किसी के दर्शन के लिए बेचैन हो, दर्शनातुर। आई होप आपको ये वीडियो बेहद ही पसंद आए आएगी। तो आप फीडबैक के लिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर देना और कोई भी डाउट हो तो आप निस्संकोच पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में मैसेज करके। Okay guys, okay my dear students, and thanks all of you, take care all of you, bye bye, take care. और बीच बीच में आप क्लास को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दिया करें, ठीक है ना बच्चों, जिससे आने वाली न्यू जो क्लासेज है उसका नोटिफिकेशन आप तक आ सके। इसलिए आप क्लास को लास्ट तक देखा करें, जिससे आपको अच्छे से टॉपिक को समझ सकें, कोई आपके मन में डाउट ना रहे, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखें। Okay bye.